सो हेलो फ्रेंड, तो आज फिर से एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि एम एस एक्सेल यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रैंक कैसे निकाला जाता है। तो आज का टॉपिक यही है। तो आप सभी का वीडियो देखने तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच कीजिएगा, बिल्कुल वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। तो दोस्तों मेरा नाम है दुर्गानंद कुमार, आप देख रहे हैं मेरे चैनल MrUnick, में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो चलिए आप सभी का टाइम कम लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
सो फ्रेंड, तो हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि एक्सेल में रैंक कैसे निकालेंगे। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पे एक्सेल ओपन कर लेते हैं। यहाँ देख सकते हैं हमारा एक्सेल का पेज हो गया। यहाँ पे हम देखिए पहले से ही डाटा इंटर कर चुके हैं। Students mark rank in Excel, यानी कि हम स्टूडेंट का मार्क जो भी है उसको हमको निकालना है रैंक में, हमको रैंक निकालना है स्टूडेंट जो भी उसका मार्किंग है। जैसे यहाँ देख सकते हैं ये हो गया सीरियल नंबर, इस तरह से ये सीरियल नंबर है। यहाँ पे स्टूडेंट नेम हो गया, यहाँ पे टोटल मार्क्स हो गया। यहाँ पे हमको निकालना है क्या, रैंक। तो रैंक यहाँ पे खाली स्थान अभी यहाँ पे हम छोड़ चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नंबर वन में प्रांजल कश्यप है, नंबर टू में सुनील है, नंबर थ्री में संदीप है, नंबर फोर्थ में सुमन है और नंबर फाइव में दुर्गा है। हमको यहाँ पे इस सारा का निकालना है रैंक, यानी कि अगर 410 है तो ये कितने रैंक पे आएगा, 250 है तो ये कितने रैंक पे आएगा, तो वो इस वीडियो में आप सभी को निकाल के दिखाएंगे, बताएंगे। तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। जैसे हमको यहाँ पे निकालना है रैंक, तो रैंक हमको यहाँ पे आना है रैंक वाले कॉलम पे, और यहाँ पे हमको क्या करना है, सबसे पहले is equal to यहाँ पे टाइप करना है और यहाँ पे हमको टाइप करना है रैंक, आर ए एन के, इस तरह से। यहाँ देख सकते हैं रैंक आप सभी को यहाँ पे कहीं दिख जाएगा, उसको यहाँ पे आपको लगातार डबल क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे रैंक आ चुका है और यहाँ बोल रहा है नंबर। यहाँ देखिए जब भी यहाँ पे कोई भी डालते हैं फार्मूला तो आपको नीचे दिख जाता है कि आपको क्या आगे डालना है। तो यहाँ आपको बोल रहा है नंबर, तो आपका जो नंबर है वो डाल लेंगे। यहाँ पे जैसे चार सौ दस हो गया तो यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेंगे। हमको लिखना नहीं, हमको यहाँ पे उसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से हमको कॉमा टाइप कर लेना है। और हमको क्या यहाँ देखिए, यहाँ क्या बोल रहे हैं, यहाँ बोल रहा है रेफरेंस। आप जो 410 है इसका जो रैंक निकाल रहे हैं ये किससे निकालना है, किसके बीच से निकाल रहे हैं, हमको इशारा ले लेना है, यानी कि इसी बीच से हमको हमको निकालना है ना कि यहाँ इसमें से ये कितने रैंक पे आ रहा है 410। तो यहाँ पे इस तरह से इशारा को कर लिए सिलेक्ट इसमें से, और यहाँ से शिफ्ट ज़ीरो प्रेस कर लेंगे और यहाँ से ब्रैकेट क्लोज कर लेंगे और यहाँ से इंटर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बता रहा है रैंक वन पे आ रहा है, यानी कि इस सारा में से जो 410 है वो आ रहा है रैंक वन पे। चलिए हम यहाँ पे हम इसको निकाल लेते हैं 350 वाले को। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, is equal to यहाँ पे टाइप कर लेते हैं रैंक आर ए एन के, और यहाँ से हमको कर लेना है लगातार डबल क्लिक कर लेना है। तो रैंक हमारा यहाँ इस तरह से सिलेक्ट हो जाएगा।
और यहाँ बोल रहा है नंबर, तो नंबर यहाँ पे आपको ये लेना है। सो दोस्तों तो आपको यहाँ पे ध्यान क्या देना है, यहाँ इससे पहले क्या किए थे, ये सारा किए थे सेलेक्ट ना, तो हम यहाँ पे जैसे ही 350 यहाँ पर ये किए हैं सिलेक्ट, तो हमको यहाँ से 410 से करना है सिलेक्ट, ना कि इससे नीचे से, ठीक है गाइस। तो यहाँ इसको हटा लेते हैं, हमको यहाँ से करना है 410 वाले से, यानी कि हमको सारा में से रंग निकालना है ना। और यहाँ से शिफ्ट ज़ीरो प्रेस कर लेंगे इस तरह से और यहाँ पे इंटर कर लेंगे। तो ये हमारा 350 से ये आ रहा है, नंबर थ्री पे आ रहा है इस तरह से। तो अगला आप निकाल रहे हैं संदीप का, तो यहाँ से is equal to rank यहाँ प्रेस कर लेंगे, ये हमारा रैंक दिख गया, इसको यहाँ से यहाँ से कर लेंगे सिलेक्ट। यहाँ करना है ढाई सौ को सिलेक्ट करना है इस तरह से, कॉमा देना है और हमको यहाँ पे सारा करना है सिलेक्ट इस तरह से, नंबर यानी कि रेफरेंस में, और यहाँ से ब्रैकेट क्लोज कर लेंगे और यहाँ से इंटर कर लेंगे। सो गाइस तो इस तरह से जो कि आप रैंक निकाल सकते हैं। बाकी आप सभी को समझ में आ गया होगा इस तरह से कि रैंक निकाला जाता है। तो thank you guys, मिलते हैं अगले वीडियो में।
सो, दोस्तों तो इस तरह से आप जो कि रैंक निकाल सकते हैं एम एस एक्सेल में। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।